Hello students, welcome to our channel Mukesh Kashyap. तो जैसा कि स्टूडेंट्स आप सभी थंबनेल पर देख चुके हैं कि हम इस चैप्टर के अंदर आपको Physics का सेकंड चैप्टर पढ़ाने वाले हैं और जिसका नाम क्या है, मापन तथा मात्रक। और आप सभी सोच रहे होंगे ये सब क्या रख रखा है। तो स्टूडेंट्स अगर आपसे पूछा जाए कि आप कितनी रोटी खाते हैं तो क्या आप जवाब देंगे कि मैं एक किलो रोटी खाता हूं? नहीं ना। क्या आप ये कहेंगे मैं 250 ग्राम रोटी खाता हूं? नहीं ना। आप उसको कैसे बताएंगे कि मैं दो रोटी खाता हूं, कोई कहेगा तीन खाता हूं, कोई ऐसे भी बोल सकता है कि मैं दस रोटी खाता हूं। तो ये तो है एक जनरल सा क्वेश्चन। लेकिन अगर आप किसी परचूनी की दुकान पर जाएंगे और परचूनी की दुकान पर पहुंचने के बाद आप कहें कि मुझे हल्दी दे दीजिए, तो उसका जवाब क्या होगा? वो आपसे क्या पूछेगा? वो पूछेगा हल्दी चाहिए भाई, कितनी चाहिए? तो आप उससे क्या कहेंगे कि मुझे 200 ग्राम हल्दी चाहिए। जैसा कि ये पैकेट 200 ग्राम का है तो आप अगर ये पैकेट खरीदोगे तो उसे बताना पड़ेगा आपको 200 ग्राम हल्दी चाहिए। समझ में आ रहे हैं? अगर आपको एक साबुन लेकर आना है तो आप उसे साबुन के लिए बोलोगे कि मुझे 100 ग्राम की टिक्की चाहिए, ठीक है। अगर आपको पानी पूछना है किसी से कि कितना पानी लेना है आपको, तो आप उससे ये नहीं कहोगे कि एक घूंट पानी चाहिए, आप कहोगे एक लीटर पानी की बोतल लेकर आ जाओ, एक लीटर, दो लीटर, इस तरीके से बात करोगे। और अगर आप लेने जाते हो कोल्ड ड्रिंक, तो कोल्ड ड्रिंक के लिए आपसे पूछा जाता है कि आप कितनी कोल्ड ड्रिंक पीना चाहते हैं, तो आपसे छोटी बोतल चाहिए, बड़ी बोतल चाहिए, आपको आधा लीटर चाहिए, एक लीटर चाहिए या फिर दो लीटर चाहिए, ऐसे सवाल पूछता है परचूनी वाला आपसे। तो जैसा कि हमारे पास एक बोतल रखी है, इसके अंदर ढाई सौ एम एल नहीं सॉरी साढ़े सात सौ एम एल इसके अंदर कोल्ड ड्रिंक है। तो हम इसको जो नाप रहे हैं किस में नाप रहे हैं, साढ़े सात सौ एम एल के अंदर। इसी तरीके से अगर हम पार्ले जी का बिस्किट लेने जाएंगे तो आप ये नहीं कहेंगे उससे कि मुझे दस बिस्किट चाहिए, ग्यारह बिस्किट चाहिए, बारह बिस्किट चाहिए, आप उससे कहोगे पाँच रुपये वाला पैकेट चाहिए। इन बातों को नोट करना। और अगर हम दूसरा पैकेट लेते हैं तो ये कितने का है, तीस रुपये का है, तो आप उससे बोलोगे कि तीस रुपये वाला पैकेट चाहिए, पाँच रुपये वाला पैकेट नहीं चाहिए, बड़ा पैकेट चाहिए, ठीक है। तो इसी तरीके से अगर कोलगेट लेने जाओगे तो उसको भी आप किस में नापोगे कि 200 ग्राम का पैकेट चाहिए या फिर 100 ग्राम का पैकेट चाहिए। तो ये सारे के सारा ऐसा लग रहा है जैसे कि आज मैं परचूनी की दुकान पर बैठा हुआ हूँ और आपको सब कुछ ये बेचने के लिए बैठा हूँ। तो बच्चे एक चीज़ और लेकर आते हैं आपके बीच, ये अंडा है। अगर आप लेने जाओगे अंडा मार्केट से तो आप क्या कहोगे कि मुझे 50 ग्राम का अंडा दे दो, या कहोगे बावन ग्राम का अंडा दे दो, या चौवन ग्राम का दे दो? ऐसा तो नहीं बोलोगे। कभी सोचा आपने कि अंडे का भी वजन किया जा सकता है? नहीं सोचा होगा, मैं सोचवा रहा हूँ। ये अंडे का वजन बावन ग्राम है और इसका है चौवन ग्राम, तो ये मैं तोल कर लेकर आया था। लेकिन आप जब भी खरीदोगे अंडा तो आप कहोगे मुझे दो अंडे चाहिए, दस अंडे चाहिए, बीस अंडे चाहिए, ठीक है। तो हर अंडे का मोल एक ही होगा, पाँच रुपये का पाँच का, साढ़े छः का साढ़े छः का मिलेगा।
ठीक है। तो ये सब जो चीज़ें हैं इनकी अलग-अलग फ्रीक्वेंसी हो जाती है, अलग-अलग matrak हो जाते हैं। अगर हम कपड़ा लेने जाएंगे मार्केट से तो क्या खरीदते हैं, कहते हैं 1 मीटर कपड़ा चाहिए मुझको, 2 मीटर कपड़ा चाहिए शर्ट के लिए। लेकिन अगर रेडीमेड शर्ट खरीदने जाते हो तो क्या आप ये बोलते हो मुझे 2 मीटर कपड़े की शर्ट चाहिए? नहीं, उसमें आप उसका साइज़ बोलते हो, मेरा साइज़ स्मॉल है, एल है, एक्सएल है, इस तरीके से बोलते हो। तो अगर हम खरीदने जाते हैं शर्ट तो हम बोलते हैं एक शर्ट ले ली, 2 ले ली, 3, 4, इस तरीके से उसकी क्वांटिटी आप बताते हो। और अगर आप तार लेने जा रहे हो तो मार्केट से अगर तार खरीदोगे तो तार को आप नापोगे, तो नापते समय आप किस में नापोगे उसे, मीटर में, फुट में। बात आ रही समझ में? तो यही चीज समझाना चाहता हूं मैं कि क्या है mapan और क्या है matrak। तो बच्चों इन सब सामानों को देखने के बाद आपके सामने एक कॉमन वर्ड आया, वो कॉमन वर्ड था कितना। क्या आप समझ पा रहे हैं कि ये हर जगह पर था कि मुझे कितना चाहिए, कितनी कोल्ड ड्रिंक चाहिए, कितनी रोटी चाहिए, कितना हल्दी चाहिए। तो ये सारी की सारी चीज़ें जो कितना वर्ड था वही हमें mapan को दर्शाने के लिए प्रयोग में आता है। आप समझ सकते हैं कि प्राचीन काल के अंदर, यानी कि जो पुराना समय था, जब हमारे पास ये ग्राम किलोग्राम नहीं था, मीटर नहीं था, किलोमीटर नहीं था, तब कैसे नापते होंगे लोग, कभी सोचा? मैं बताता हूँ कैसे सोचते थे। तो पहले जो था प्राचीन काल के अंदर लोग बाग जब लेने जाते थे कपड़ा, तो कपड़े को लेने के लिए वो बोलते थे एक हाथ का कपड़ा दे दीजिए, 10 हाथ का कपड़ा चाहिए मुझे। तो जो वो हाथ का कपड़ा था उस पर उनकी आपस में बहुत लड़ाइयाँ होती थी। किसी का कपड़ा छोटा मिल जाता था क्योंकि छोटे हाथ थे किसी के, किसी के लंबे हाथ थे, कोई बोना आदमी था तो उसके छोटे हाथ थे, तो उनके बीच में क्या होती थी, आपस में लड़ाई होती थी। इन चीज़ों को दूर करने के लिए उस समय पर एक राजा थे थेल्स, जिन्होंने अपने हाथ के कपड़े को एक मानक मान लिया कि मेरे हाथ का एक स्केल बना दिया जाए और हर किसी को इसी स्केल के द्वारा कपड़ा दिया जाएगा। तो वहां से मीटर का आविष्कार हुआ और एक स्केल जनरेट हुआ जिसको हमने बोला कि ये एक मीटर पैमाना है, जो कि स्टैंडर्ड वैल्यू के रूप में हमारे सबके सामने आ गया। इसी तरीके से पहले अगर इंच की बात की जाती थी तो जो इंच का प्रयोग किया जाता था वो अपने हाथ के इस अंगूठे को लेकर नापा जाता था कि इस अंगूठे के बराबर एक इंच है, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पर भी हुई, किसी का अंगूठा ये हिस्सा बड़ा है, किसी का छोटा है, तो वहाँ भी ये होती थी दिक्कत। अब इसी तरीके से फुट का अगर इस्तेमाल किया जाता था तो पैर का जो पंजा होता है, जो तलुआ होता है पैर का, उसको फुट के बराबर मान लिया जाता था। लेकिन धीरे-धीरे जैसे इंक्रीजमेंट हुई और आविष्कार होने लगे, लोग समझने लगे, तब इन चीज़ों के आविष्कार होने लगे। अब अपने चैप्टर पर चलते हैं। पहली चीज़ जो कि है भौतिक राशियां। अब हमें पहले सबसे पहले समझना है भौतिक राशियां क्या होती हैं। तो बच्चों जैसा कि हमारा पहला हेडिंग है वो है भौतिक राशियां, जिसे बोलते हैं फिजिकल क्वांटिटीज। इंग्लिश में इसे बोलेंगे फिजिकल क्वांटिटीज और हिंदी में बोलते हैं इसको भौतिक राशियां।
क्या होती हैं भौतिक राशियां, सबसे पहले समझना हमारे लिए बहुत जरूरी है। तो वे सभी राशियां जो एक संख्या द्वारा व्यक्त की जा सकें तथा जिन्हें प्रत्यक्ष रूप से माप सकें भौतिक राशियां कहलाती हैं। लंबाई, द्रव्यमान, ताप, चाल, बल तथा समय भौतिक राशियां हैं। तो बच्चे समझ लेते हैं कि वो सभी राशियां जिनको हम क्या कर सकते हैं, एक संख्या के द्वारा व्यक्त किया जा सकता है। जैसे कि हमने कहा लंबाई, लंबाई के अंदर हम अगर लंबाई को कहेंगे, कहेंगे 10 मीटर, तो संख्या के रूप में हमने उसकी बात की 10, 5 मीटर, 1 मीटर, 2 मीटर, तो हम क्या कर रहे हैं, उसको संख्या के रूप में माप रहे हैं। समझ पा रहे हैं? उसके बाद में उन्हें प्रत्यक्ष रूप से माप सके। प्रत्यक्ष रूप से एक होता है अप्रत्यक्ष, अप्रत्यक्ष का मतलब जिसको हम देख नहीं सकते। हम लंबाई को प्रत्यक्ष रूप से ही नापते हैं क्योंकि हमें पता होता है हमें जो चीज़ नापनी है वो हमारे हाथ में होती है, हमें दिखाई देती है, तो उसे हम किस रूप में नाप रहे हैं, प्रत्यक्ष रूप में नाप रहे हैं। तो आप समझ पा रहे हैं कि वे सभी राशियां जो एक संख्या द्वारा व्यक्त की जा सकें या जिन्हें प्रत्यक्ष रूप से माप सकें भौतिक राशियां कहलाती हैं। ये कौन-कौन सी हो सकती हैं? लंबाई, द्रव्यमान, ताप, चाल, बल और समय भौतिक राशियां हैं। तो बच्चों जैसा कि अगला हेडिंग है हमारा मापन यानी कि मेजरमेंट। तो अभी हम इसको तो बहुत डीपली आपको समझा चुके हैं, फिर ये एक बार इसे परिभाषा के रूप में समझा देते हैं। वह प्रक्रिया जिसमें हम यह व्यक्त करते हैं कि कोई दी गई राशि किसी मानक राशि का कितने गुना है, मापन कहलाता है। हमने एक वर्ड बोला था कितना, तो वो वर्ड आ गया इसमें कि कितना गुना है, वही क्या कहलाया जाएगा, मापन कहलाया। तो बच्चों नेक्स्ट हेडिंग है हमारी matrak यूनिट। तो जैसा कि इस matrak को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आप बहुत ध्यान से समझना इस चीज़ को। पहले इसकी डेफिनेशन पढ़ लेते हैं, उसके बाद में आपको पूरा डीपली समझाने वाला हूं क्या होता है matrak। देखो, किसी भौतिक राशि के मापन के लिए उस राशि के एक निश्चित परिमाण, ये वर्ड ध्यान रखना, परिमाण को मानक स्टैंडर्ड यानी कि इंग्लिश में बोलते हैं स्टैंडर्ड, इस वर्ड को अभी मैं अच्छी तरीके से समझाने वाला हूं, और इस वर्ड को मानक मान लेते हैं तथा इस मानक को एक विशेष नाम दिया जाता है। इस मानक को उस राशि का matrak कहते हैं, जैसे मीटर, किलोमीटर, लीटर आदि। ठीक है, अब हम कर लेते हैं बात इसकी कि ये क्या क्या कह रहा है ये वर्ड। देखो, पहली चीज मानक क्या होता है, इसकी जैसे आग, अगली हेडिंग भी आने वाली है, उसके अंदर और अच्छी तरीके से समझ जाएंगे, लेकिन फिर भी मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूं कि मानक क्या होता है। मानक होता है कि अगर हमें किसी राशि को नापने के लिए जिस सपोज हमने मीटर था, मीटर को हमने एक मीटर कितना होता है उस एक मीटर को वही निर्धारित करने के लिए किसी एक्चुअल वैल्यू की ज़रूरत पड़ी, किसी ऐसी चीज़ की ज़रूरत पड़ी जिसकी वजह से हम ये नाप सकें कि इतनी अगर ये चीज़ होगी तो ये एक मीटर होती है। तो वो जो हमने संख्या ली उस संख्या को बोलते हैं मानक, ठीक है, उस संख्या को क्या बोलते हैं, मानक। अब कोई भी राशि है उस राशि को मापने के लिए जिस मानक का प्रयोग किया जाता है उसी को हम क्या बोलते हैं, matrak कहते हैं। और इसको जैसे कि क्या होता है, मीटर, किलोमीटर, आगे लीटर आदि, ठीक है। नेक्स्ट आगे हेडिंग में आपको पूरी तरीके से क्लियर। तो बच्चों नेक्स्ट है आंकिक मान यानी कि न्यूमेरिकल वैल्यू। देखो बच्चों आंकिक मान बहुत ही अच्छी चीज़ है। आंकिक मान यानी कि हमने अभी आपसे पूछा था स्टार्टिंग में कितनी रोटी खाते हो, तो जो कितनी वर्ड आया वो बताता है दो रोटी, तीन रोटी, चार रोटी। और अगर हमने कहा आपसे कितने लीटर आपको पेप्सी पीनी है, तो जो उसके अंदर आगे वर्ड लिखा है एक लीटर, दो लीटर, तो वो हमारा आंकिक मान कहलाता है। जो नंबर लिखा है यानी कि न्यूमेरिकल वैल्यू जो होगी वो आंकिक मान होता है। अब ये समझ लेते हैं कि किसी भी मानक को नापने के लिए दो चीज़ों की आवश्यकता होती है, एक होती है आंकिक मान की, दूसरी होती है matrak की। तो हमने अगर कुछ भी लेना है बाजार में तो हम बोलेंगे 250 ग्राम हल्दी लेनी है, तो हम दो चीज़ें बोलते हैं, 250 और एक हल्दी। तो जो 250 शब्द है वो है आंकिक मान, और जो आगे बोला ग्राम वो क्या है हमारा matrak. तो अब इसे डेफिनेशन में देख लेते हैं। आंकिक मान उस राशि के परिमाण, देखो परिमाण वर्ड अभी हमने पहले भी बोला था, इसे आगे एक्सप्लेन करने वाले हैं, आप चिंता मत कीजिए। परिमाण को प्रदर्शित करता है, अर्थात यह बताता है कि उस राशि में उसका matrak कितनी बार सम्मिलित है। जैसा, जैसा कि इसमें दे रखा एक छड़ की लंबाई 20 मीटर है, तो हमने कहा 20 मीटर है, तो यहाँ मीटर जो है वो कितनी बार सम्मिलित है, 20 बार। एक मीटर प्लस एक मीटर प्लस एक मीटर, ये अगर हम लिखते रहेंगे एक दो तीन, इसको क्या बोलेंगे, तीन मीटर, ठीक है ना, ये तीन मीटर बोला। तो इसी तरीके से हमें 20 जो वैल्यू है वो बता रही है कि मीटर इस संख्या के अंदर 20 बार मौजूद है, तो वही इसकी क्या है, डेफिनेशन हो जाती है। अब परिमाण शब्द को समझ लेते हैं, जो भी हमें वैल्यू चाहिए उस वैल्यू की जितना रिजल्ट आया वो रिजल्ट होता है परिमाण। एक होता है परिणाम, एक होता है परिमाण। तो परिमाण होता है जो कि हमें वैल्यू आई है, जो हम खरीद कर सामान लेकर आए हैं, उस टोटल को हमें जो एनालाइज करते हैं वो कहलाता है हमारा परिमाण।
तो बच्चों नेक्स्ट हेडिंग है मानक। क्या है? मानक स्टैंडर्ड। जैसा मैं अभी आपको पहले समझा चुका हूं, लेकिन इसमें मैं अच्छी तरीके से समझाने वाला हूं। मानक क्या होता है कि किसी भी matrak को अगर हम डिनोट करते हैं, जब इसको निर्धारित करते हैं तो उस matrak को निर्धारित करने के लिए किसी ना किसी पदार्थ की ज़रूरत पड़ती है जिसकी वजह से हम उसको नाप सकते हैं, और वो जो पदार्थ है उसी पदार्थ को हम बोलेंगे मानक। लेकिन उस पदार्थ के कुछ गुण होने चाहिए, कुछ ऐसी उसकी क्वालिटी होनी चाहिए जिसकी वजह से हम उसको मानक मान सकते हैं। तो पहले इसकी पढ़ लेते हैं डेफिनेशन। तो डेफिनेशन क्या है? किसी भी भौतिक राशि के matrak को निर्धारित करने के लिए जिस पदार्थ का प्रयोग होता है वह उस matrak का मानक कहलाता है। इसका मान प्रत्येक स्थान पर समान रहता है। तो उस जो हमने मानक माना है, जो स्टैंडर्ड माना है, तो उससे क्या हमें साबित करना है कि उस वैल्यू को अगर हम अमेरिका में ख़रीदें तो भी उतनी ही मिलनी चाहिए, इंडिया में ख़रीदें तो भी उतनी मिलनी चाहिए, और अगर हम ऑस्ट्रेलिया में पहुंच जाएं, श्रीलंका पहुंच जाएं, दुनिया के किसी भी कोने पर पहुंच जाएं, तो जो वैल्यू हमने निर्धारित की है उसका मान बदलना नहीं चाहिए। उसको हम बोलते हैं स्टैंडर्ड वैल्यू। तो इस चीज़ के लिए हमें कुछ ऐसे पदार्थों की ज़रूरत पड़ी जो कि हर जगह पर एक जैसे रहें, उस पर किन चीज़ों का प्रभाव ना पड़े, स्पष्ट रूप से पहली बात तो परिभाषित कर सकें हम उसको, सुगमता से उपलब्ध हो, हर जगह आसानी से वो मिल सकें, सुविधाजनक आकार के हों, यानी कि उनका आकार ऐसा हो कि जिसको हम आसानी से कैरी कर सकें, आसानी से उसे कहीं पर भी ले जा सकें, ऐसा ना हो कि हम उसे उठाने में ही सक्षम ना हो। आसानी से उपकरण यो उपकरण योग्य, अनुकरण योग्य हो, यानी कि उसका हम इस्तेमाल आसानी से कर सकें। अचर होना चाहिए, मतलब उसका मान जो है वो बदलना नहीं चाहिए। किन किन चीज़ों से? समय के साथ। सपोज हमने कहा बरसात के मौसम में उसमें कोई फ़र्क ना पड़े, गर्मी जाड़ा ये जो मौसम है, मौसम से ताप से उसका कोई भी प्रभाव ना पड़ सके, ठीक है। स्थान उसका किसी भी स्थान पर ले जाओ उससे भी उसका कोई भी फर्क ना पड़ पाए। तो ऐसे पदार्थ को खोजकर उस पदार्थ को हम मानक मान लेते हैं किसी का matrak निर्धारित करने के लिए। तो बच्चों अब तक आपने जो कुछ पढ़ा उसके अंदर से मेरा एक आपसे क्वेश्चन है कि मैंने आपको दो अंडे दिखाए थे, उन अंडों का मैंने कुछ वैल्यू बताई थी कि कितने ग्राम के हैं, वो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना, जिससे मुझे पता चल पाए कि आपने पूरी वीडियो को अच्छी तरीके से सीखा है, देखा है और इससे कुछ समझ पाए हैं। अगर इससे कुछ आपको अच्छा लगा है तो अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना, लाइक तो कर ही देना और कमेंट में मुझे बता देना। इसके अगर नोट्स चाहिए तो मेरा व्हाट्सअप नंबर दे रखा है, उस पर मुझे कांटेक्ट कीजिए, जिससे कि आप लोगों को मैं सारे के सारे इसके नोट्स दे दूंगा। Thanks for watching and good.